नमस्कार साथियों, आइए जानते हैं भगवान शिव के बारे में। भगवान शिव का स्वरूप सभी देवी देवताओं में सबसे निराला है। उनके तन पर कोई गहने जेवरात नहीं है और न ही उन्हें छप्पन भोग लगाए जाते हैं। महादेव तो भक्तों के दिलों में राज करते हैं। भोलेनाथ एक लोटा जल और दो बेलपत्र में ही प्रसन्न हो जाते हैं। कहा जाता है कि शिवजी अपने भक्तों से शीघ्र खुश हो जाते हैं और उन्हें मनचाहा वरदान दे देते हैं। इसी वजह से उन्हें भोला या भोलेनाथ कहा जाता है। उनके गले में सांप लिपटा, सिर पर त्रिनेत्र, हाथों में त्रिशूल डमरू, वाहन नंदी और तन पर भस्म लगा हुआ है। शिवजी के इस रूप के पीछे कई वजह छिपी हुई है। इसी में से एक है कि उनके गले में आखिर सांप क्यों लिपटा रहता है। अक्सर लोगों के मन में ये प्रश्न उठते रहते हैं। भगवान शिव द्वारा गले में आभूषण के रूप में जिस नाग को धारण किए हुए हैं, वह कोई आम सांप नहीं है, बल्कि इसके पीछे भी एक पौराणिक कथा छिपी हुई है। आइए जानते हैं कि वह नाग कौन है और शिव जी ने उन्हें अपने गले में क्यों धारण किया हुआ है। तो साथियों, आगे इनसे जुड़े और भी बातें जानने से पहले आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आगे भी हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो साथियों, जिस सांप को आप शिव जी के गले में देखते हैं उसका नाम वासुकी है। ऐसा कहा जाता है कि naagraj basuki भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। नागवंशी लोग शिव के क्षेत्र हिमालय में ही रहते थे। इन सभी से शिव जी को बड़ा लगाव था। इस बात का प्रमाण नागेश्वर ज्योतिर्लिंग है। नागराज की इच्छा थी कि वह सदैव भगवान शिव के समीप रहे। इन्हें नागों का राजा भी कहा जाता है। ये वही सांप हैं जिन्होंने समुद्र मंथन के दौरान रस्सी का काम किया। पर्वत पर लपेटकर मथे जाने के कारण वासुकी नाग का पूरा शरीर लहूलुहान हो गया। इसके साथ ही जब समुद्र मंथन के दौरान विष उत्पन्न हुआ तो वासुकी ने भी शिवजी की सहायता के लिए विष का कुछ हिस्सा ग्रहण किया। ये देखकर भगवान शिव उनसे प्रसन्न हुए और उनकी सदैव पास रहने की इच्छा की पूर्ति करते हुए शिव जी ने उन्हें अपने गले में धारण कर लिया। तभी से वासुकी अमर हो गए। शिव जी द्वारा विषैले सांप को अपने गले में धारण करना इस बात का संकेत करता है कि अगर दुर्जन भी अच्छे कर्म करें तो ईश्वर उसे स्वीकार करते हैं। ऐसे में व्यक्ति को केवल अच्छे कर्म ही करने चाहिए, चाहे उसका स्वभाव कैसा भी हो। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार समुद्र मंथन के अलावा वासुकी नाग का वर्णन एक अन्य स्थान पर भी मिलता है।
किंवदंतियों के अनुसार जब भगवान श्री कृष्ण के जन्म के दौरान वासुदेव श्री कृष्ण को कंस की जेल से निकालकर उन्हें गोकुल ले जा रहे थे, तब यमुना के तूफान में एक भयानक तूफान आ गया। ऐसे में naagraj basuki ने ही भगवान श्री कृष्ण और वासुदेव को सुरक्षित रूप में यमुना पार करने में सहायता की थी। तो साथियों, नागों का राजा बासुकी के और भी कई रहस्य है। तो साथियों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में नए बातें लेकर। तब तक के लिए वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।